कोकोनट कुकीज बनाने के लिए हमने हाफ टीस्पून नमक, हाफ टीस्पून बेकिंग सोडा, 50 ग्राम डेसिकेटेड कोकोनट, 50 ग्राम पीसी चिनी, 200 ग्राम मैदा वह 100 ग्राम अमूल बटर यूज़ करेंगे सबसे पहले बटर को फ्लापी होने तक फेटेंगे, बटर का कलर चेंज हो गया है, अब इसमें पीसी चिनी एड़ करेंगे पीसी चिनी अच्छे से मिल गई है, अब इसमें नारेल केस डालेंगे, और मेदा, नमक वह वेकिंग सोडा एड़ करेंगे अब इसको अच्छे से मिला देंगे, हलके आज से मिलाएंगे, अच्छे से मिला के डो तैयार कर लिया है अब इसको क्लीनिंग रैप करेंगे, और आधे गंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे कोकोनट कुकीज को फ्रीज में आदा गंटा हो गया है, अब इसको निकाल के इसकी कटिंग करेंगे छोटे छोटे पीस में काटेंगे ट्रे पे हलका सगी लगा देंगे अब इसकी बिसकीट कट करके ट्रे में लगा दिया है, अब 180 डिग्री पर इसको बारा से पंद्रा मिनिट बैक करेंगे हमने ओवन को 10 मिनिट के लिए ट्री हीट किया है हाँ तो फ्रेंड्स लजीज खजाना की नही नही रेसिपी को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन को दबाना न भूले हमारे कोकोनट बिस्कीट बनके तयार है आप बनाते समय उपर से कोकोनट का बुरादा भी थोड़ा लगा सकती है मिलते हैं एक नही रेसिपी के साथ जब तक के लिए गुड़ बाई